वेलकम टो एकलव्या स्टेडी पॉइंट आपको करवाने वाला हूँ तो आए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरा यूजर नेव आपके सामने है आपकी स्क्रीन पे कोई भी आपको प्रवलम हो तो आप आके पूच सकते ह हैं और टेलिग्राम ग्रूप को आप ज़रूर जोइन करें वहां पे 12,000 से ज्यादा स्टुडेंट्स अल्रेडी जोइन हो चुके हैं आपको टेलिग्राम ओपन करना है और क्लास 12 ESP न्यू ग्रूप सरज मारना है और आप जोइन हो जाएंगे वहां पे आपको आपडेट ठीक है तो आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे और वेबसाइट है www.aglovyastudypoint.com यहां पे आपको सिरफ और सिरफ इंग्लिश ही नहीं फिजिकल एजुकेशन, होम साइंस, पॉल साइंस, हिस्ट्री ठीक है और हिंदी सारे ही सब्जेक्ट के नूट्स आपको मिलने वाले हैं इमेनिटिस के तो आप इस वेबसाइट को जरूर विजिट करें और मैंने इसी चैप्टर की डिटेल वीडियो भी बना रखी है समरी में ठीक है जिससे आपको बहुत जादा मदद मिलेगी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा प्लेलिस्ट का अब जाके इस वीडियो को जरूर देखें आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे से भी समझ में आ जाएगा ठीक है अब हम स्टार्ट करते हैं आज का मारा फर्स्ट क्वेस्टन है वो इस दा राइटर ऑफ लॉस्ट स्प्रिंग ठीक है जनीज जंग या अनीज जंग या दोडे या नन तो इसके जो राइटर है वो अनीज जंग है ठीक है वो वस साहेब ठीक है अशौपकीपर अस्टूडेंट असोलजर अर रैग पिकर तो साहेब कुन था एक रैग पिकर था फ्रॉम वेर डिट साहेब कम धाका देली द्वारका या मुंबई तो साहेब आया धाका से बंगलादेश वाइ डिट साहेब एडिस फैंवली कम तो इंडिया लीविंग बंगलादेश वाइड इसका डी ओप्शन सही हो जाएगा यानि कि जो स्टॉम से ठीक है उन्होंने उनके घरों को उनके खेतों को सब चीजों को डिस्ट्रॉई कर दिया था वाट डि इस कॉपर, ओप्शन सी इस सिल्वर और ओप्शन डी इस प्लैटिनम तो साहेब जो है वो गोल्ड को ढूंता था वोट एडवाइस वाज गिवन साहेब बाइदा राइटर ठीक है राइटर ने क्या एडवाइस दी थी गो टू टी स्टॉल या गो टू इस होम या गो टू सम अधर स्ट्रीट या गो टू स्कूल तो राइटर ने तो यही एडवाइस दी थी कि मतलब आपको स्कूल जाना चाहिए या पढ़ने लिखने की उमर है वाट डॉस वाट डॉस स्क्रॉंजिंग मीन ठीक है ओप्शन ए है लुकिंग फोर या फिर सर्चिंग फोर या रब आलं ए साहिव, लाहे वे सालं या माहे वे लालं तो उसका जो मतलब जो फुल नेम ता रियल में वो क्या था साहे वे आलं वाट इस्था मीनिंग ओफ साहे वे आलं ओफशन ए ग्रेट रैग पिकर्स यह फिर चीफ ऑफ पॉर या फिर लौड और आफ यूनिवर्स यह फिर डैश, option A humorous या ironical या satirical या ridiculous तो इसका full name कैसा था? ironical था, क्योंकि इसके नाम का meaning है lord of universe पर ये क्या करता है? ragpicking करता है तो कहीं न कहीं ये irony है साहेब's full name means lord of the universe, but he leads a life of dash wealth and power या appellance, या prosperity या poverty and misery तो इसका answer D हो जाएगा काफी जादा दैनी है, काफी जादा गरीबी में, उसकी life जो है वो बीत रही थी, लेकिन उसके नाम का मतलब तो lord of universe था who appeared like morning birds option A, writer and her friends या sahib's parents या sahib and his friends, या group of ladies तो उसका सही answer option C हो जाएगा, morning में sahib और उसके friend नंगे पाउं दिखते थे writer को, who are called army of barefoot boys ठीक है, sahib and his friends या फिर writer and her friends sahib's parents या group of ladies तो इसका सही answer, sahib और उसके friends जोते, उनको army of barefoot कहा गया है where does sahib live ठीक है, सीमापुरी, मनिपुर, धाका या पतना साहib जो है, वो सीमापुरी में रहता है और where is सीमापुरी situated in the center of Delhi on the periphery of Delhi outside Delhi, या in धाका तो सीमापुरी है on the outskirts of Delhi या on the periphery of Delhi ठीक है, विल्कुल देली के किनारे पे अब यहाँ पे आगे है who lived in सीमापुरी सीमापुरी में कौन रहता था farmers, traders, politicians या ragpickers, तो बहुत आस मतलब इसका आसान सा answer है कि ragpickers रहते थे what change has come in सीमापुरी over the years it is no longer a wilderness structures of mud with roofs of tin and tarpaulin have appeared here या about 10,000 ragpickers live here, या all of the above तो उसका सही answer हो जाएगा यह सारी ही चीज़े सही है 10,000 ragpickers भी अब वहाँ पर रहने लगे है structures of mud, मिटी के घर और tin की छते हैं ठीक है और tarpaulin की छते हैं मतलब आप कह सकते हो और मतलब यह सारे ही कहीं न कहीं जो statements हैं वो सही है option D सही हो जाएगा इसका The houses in Seemapuri are made of dash किससे बने होए थे? bricks and concrete या asbestos, sheets या फिर mud, tin and tarpaulin या plywood तो उसके घर जो बने होए थे Seemapuri के mud, tin and tarpaulin के बने होए थे For the people of sahib's colony What is more important than identity? Option A Gold, coats, silver, food तो सही answer food हो जाएगा Because for them, food is more important than identity ठीक है? Next question is Squatters who came from Bangladesh in dash 1970, 1971, 1972, 1973 तो इसका सही answer 1971 हो जाएगा Seemapuri is the home of dash 10,000 drag pickers 20,000 drag pickers 5,000 drag pickers या 15,000 drag pickers तो Seemapuri में लग भग, लग भग 10,000 जो है rag picker आप मान सकते हो उनका घर था Survival in Seemapuri means dash Working in tea stall Bagging Working in glass factory या rag picking तो Seemapuri में survival का मतलब था rag picking सिरफ कुड़ा बिनना Who sometimes finds a rupee Even a 10 rupee note The writer या the storyteller या sahib या the narrator तो ये answer हो जाएगा sahib वो जब कुड़ा बिनता था तो कभी उसको 1 rupee भी दिख जाते थे कभी 10 rupee का note भी मिल जाता था What does heap of garbage stand for the children's parents ठीक है जो garbage का जो कुड़े का धेर था वो उसके मतलब उनके parents के लिए जो थे मतलब बच्चों के वो किस तरीके से था A source of water यह means of survival source of unending joy यह all of the above तो इसका सही answer हो जाएगा means of survival because the heap of garbage ठीक है garbage was a kind of means of survival for them ठीक है The word garbage means dash garbage का मतलब क्या होता है rubbish rare material यह expensive thing यह useful material तो option A सही हो जाएगा rubbish ठीक है What does a heap of garbage stand for the children ठीक है बच्चों के लिए क्या था वो जो कूडे का धेर था wrapped in wonder यह a means of survival a source of water यह all of the above तो बच्चों के लिए वो कहीं न कहीं wrapped in wonder था क्योंकि बच्चों को कभी वहाँ से पैसे मिल जाते थे कभी note मिल जाते थे ठीक है तो उनके लिए एक तरीके से यह wrapped in wonder था What is sahib watching from the fenced gate of a club ठीक है Two young men playing tennis यह two women dancing यह two dogs quarreling यह a gardener planting flowers तो इसका सही answer option यह हो जाएगा वो भार से खड़े हो के देखता है दो young men खेल रहे थे tennis Later sahib is found wearing shoes Who gave him the shoes ठीक है The writer, a doctor, a policeman यह a rich boy तो उसको एक अमीर लड़के ने जूते दिये थे Why did the rich boy give the tennis shoes to sahib Because he liked sahib यह he hated his shoes यह there was a hole in one of them यह sahib bought them from him तो option C सही हो जाएगा भाई छेट था तभी उसने sahib को दे दिया था Which game is out of sahib's reach ठीक है इसका answer आप मुझे comment box में देंगे Option A है football B है tennis C है cricket and option D is hide and seek Next question is Why does sahib remain barefoot नंगे पाउं क्यों रहता था sahib Because his feet are beautiful यह he hates shoes यह he is so poor that he cannot buy shoes and chappals ठीक है यह his employer forbids him to wear shoes तो इसका option C सही हो जाएगा वो काफी गरीब था और वो जूते और चपल नहीं खरीच सकता था Where does sahib work after leaving the work of a rag picker ठीक है Rag picker का का काम जब उसने छोड़ दिया था तो अब वो कहां काम करता था एक tea stall में काम करता था हम सभी जानते हैं Who was no longer his own master Option A the writer Option B sahib Option C tea shop owner यह option D is sahib's friend तो इसमें sahib सही हो जाएगा Because जब उसने अपने काम को छोड़ दिया था Rag picking वाले After leaving the rag picking ठीक है आप सभी को पता है वो tea shop में काम करने लगाता वहाँ पे वो किसी के अंदर duty कर रहा था किसी की नौकरी कर रहा था तो वो अपना अब master नहीं था Dash seems heavier than the plastic bag Option A the glass Option B tumbler Option C steel canister Option D kettle तो यह जो है इसमें option C सही हो जाएगा Steel canister जिसमें वो चाय वगारा के लिए जो इस्तमाल होता है वो उसको ज़्यादा भारी लगने लगा था जब वो कूड़ा भीमता था जब वो plastic bag से भी ज़्यादा उसको भारी अब steel का यह canister लगने लगा था तो सही आंसर हो जाएगा 800 उसकी salary थी तो सही आंसर हो जाएगा bangles which is the center of India's glass blowing industry फेरोजपुर यह औरंगाबाद, फरीदाबाद यह फिरोजबाद तो option D सही हो जाएगा फिरोजबाद is the center of India's glass blowing industry so we can say that option D is correct find the word which means false appearance ठीक है false appearance option A है looms, option B है furnace, option C है mirage, option D है welding option C सही हो जाएगा mirage यानि कि false appearance जो कि असलियत में नहीं होता पर हमें दिख रहा होता है कभी आपने सुना है रेगिस्तान में mirage दिखता है कि आप बहुत ठक जाओ जब आप चल चल के रेगिस्तान में रेथ के ओपर तो आपको आँखों के सामने ऐसा लगेगा जैसे कि वहाँ पर आपको छोटा सा तालाब दिख रहा है लेकिन वो एक mirage होता है वो असलिय नहीं होता ठीक है तो इसी को हम false appearance यानि कि mirage कहते है find the word which means hearth option A है amidst ठीक है amidst और furnace या mirage या insist तो सही answer हो जाएगा furnace ठीक है what is illegal for children option A to be a motor mechanic या to have a dream या to work in the glass furnaces या option D है all the above तो सही answer option C हो जाएगा बच्चों के लिए illegal था glass furnaces में glass की factory में काम करना बहुत जादा hazardous वहाँ पे conditions होती है और वहाँ पे बच्चों के साथ बहुत जादा आप क्या सकते हो कि शोशन होता है उनकी आगों की रोशनी तक चले जाती थी तो ये इसलिए काम illegal था where do most of the children in फिरोजाबाद work option A in a factory, option B in glass industry, option C at the tea stall या फिर as rag pickers तो फिरोजाबाद में जादा तर जो थे वो glass industry में लगे वे थे, चूड़ी बनाने वाली what is the condition of the lanes in Mukesh's colony? ठीक है, option A है stinking, option B choked with garbage, option C है both A and B, option D है beautiful and clean सही answer हो जाएगा stinking भी थी, choked with garbage भी थी, ठीक है कूडे कचरे से भरी वी और बहुत जादा बदबुदार, इस तरीके से हम कह सकते हैं, option C सही होगा how many children work in glass industry, 10,000, 20,000, 25,000 या फिर 15,000 तो सही answer हो जाएगा 20,000 students were working in that glass industry which we have read in the chapter, ठीक है find the word which means dark and dirty, beam, hovels, dinghy या slob, तो सही answer हो जाएगा dinghy, dinghy का बतलब dark and dirty, जो वहाँ के जो factory आती वो dinghy थी, एक दम से dark, अंधेरी, रोशनी क्या कोई नामों निशान नहीं था find the word which means toil, option A है furnaces, option B है dinghy, option C है beam, option D है यहाँ पे slob, तो सही answer option D हो जाएगा जाने की slob, is similar as toil, where does Mukesh's family work, कहां काम करती थी भाई Mukesh की family, in a school, in a club, on a farm, या in a bangle factory, option D सही हो जाएगा, वो बैंगल factory में काम करते थे, what does the writer say about the street in which Mukesh's house situated, option A, a wide, option A है a fine street, option B, a wide street, option C, a street with civic amenities, option D, a stinking lane choked with garbage, तो ऐसा हमने अभी भी एक question देखा था, तो हम कह सकते हो, option D सही है, in what kind of house does Mukesh live, in a big house, in a bungalow, in a half built rough hut, या in a flat, तो Mukesh रहता था, आधी बनी वी, कच्ची सी जोपड़ी के अंदर, ठीक है, what art has the elder taught his two sons, option A, the art of making bangles, option B, the art of renovating a house, option C, the art of sewing clothes, option D, the art of teaching children, सही answer option A हो जाएगा, चूडी बनाने की जो कलाती वो सिखाएगा, find the word which means poor, option A, custom, option B, renovate, option C, well, option D है, impoverished, ठीक है, impoverished, तो इसका सही answer option D हो जाएगा, who is Savita, a married woman, an elderly woman, a young girl, या a lovely bride, तो सही answer हो जाएगा, option C, जो Savita है, वो कोन है एक young girl है, what sensitivity attached to bangles, ठीक है, what sensitivity attached to bangles, they are made of pure glass, या they symbolize an Indian women's सहाग, या they are worn by all girls and all women, या they are worn on all auspicious occasions, तो सही answer हो जाएगा, option B, bangles को कही न कहीं Indian women का सहाग भी माना जाता है, what job is Savita doing, she is soldiering pieces of glasses, she is draping a bride with a red veil, या she is dyeing the hands of a girl red, या she is rolling bangles onto the wrist of an old woman, तो इसका सही answer हो जाएगा, she is soldering pieces of glass, what do the bangles symbolize in Indian culture, सुहाग, chastity, corruption या farming, तो bangles कहीं न कहीं symbolize करती हैं सुहाग को, हमारे सब्वेता में, हमारे culture में, और हमारी संस्क्रिती में, find the word which means dull, option यह है light, drab, sensitive और यह ड्रैप्ट, सही answer हो जाएगा drab, option B, find the word which means colored, option यह है dyed, drab, drained, reaped, तो सही answer हो जाएगा आपका dyed, बालों में dye करते हैं न, बालों को रंगना, तो यह वो ही है dyed, find the word in the passage which means holiness, अगर कोई ऐसा पैसे जा जाता है जिसमें लिखाओ holiness, तो उसमें holiness के जैसा ही कुन सा word है, tongs, veil, sanctity यह dyed, तो सही answer हो जाएगा sanctity, what forces conspire to keep the workers in Bengal industry of Ferozabad, ठीक हैं, कौन सी वो चीज़े हैं, कौन से वो forces हैं, जो वहाँ के workers को लगातार Bengal industries में काम करने के लिए force करते हैं, साहुकार्स, middleman, policeman, bureaucrats, politician, यह सारे ही लोग हैं भई, जो उनको वहाँ पर मजबूर करते हैं, find the word which means blemish यां disgrace, option A है vicious, baggage, distinct, stigma, सही answer हो जाएगा stigma, which means blemish यां फिर disgrace, find the word which means evil, option A है vicious, imposed, cheered या काश, सही answer हो जाएगा vicious, which means evil, what does Mukesh want to become, option A है a doctor, a motor mechanic, a teacher, a writer, सही answer हो जाएगा यहाँ पर a motor mechanic, find the word which means burden, option A है vicious, baggage, law या distinct, सही answer यहाँ पर हो जाएगा baggage, which means burden, ठीक है, next question है, what does the writer try to depict in the lesson lost spring, lost adolescence, या lost childhood, lost freedom, या lost spring season, सही answer हो जाएगा lost childhood, ठीक है, कहीं न कहीं खोया हुआ बच्पन इसमें बताया है, रहा गया है, what is the probable reason for children remaining barefoot, क्या कारण हो सकता है नंगा रहने का, उनके जो पैर, जो कहीं नंगे पैर वो रहते हैं, lack of money, a tradition to remain barefoot, physical illness, perpetual state of poverty, तो option D सही हो जाएगा, perpetual state of poverty, मुकेश्ट's dream looks like, looms like, a dash, amidst the dust of streets that fills his town फिरो सा बाथ, इसका सही answer मिराज हो जाएगा, यह हमने अभी भी देखा था, उसका dream एक मिराज की तरह ही था, this story is an excerpt from which book of the author, lost spring stories of stolen childhood, कौन सी बुक से लिया गया है, यह जो हमाँ चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक है, spring tales यह silent spring यह none, सही answer option A हो जाएगा, lost spring stories of stolen childhood से यह story ले गई है, मुकेश wants to learn to become a motor mechanic by finding a tutor, यह going to a garage to learn, यह by reading books, यह none, सही answer हो जाएगा, वो एक garage में जाना चाहता है, वहाँ जाके वो सीखना चाहता है, what bothers the author most about the bengal makers, option A, the stigma of poverty and caste, option B, the affiliates of the landlords, option C, the behavior of the factory owners, the option D हैं यहाँ पे the labor laws, तो option A सही हो जाएगा, stigma of poverty and caste, जो है वो, option इसमें आगे अगर हम देखें question को, तो वो है, what is the central theme of the story Lost Spring, option A, pitable, poor children and their lost childhood, यह garbage, यह sahib and mukesh, यह spring season, तो इसकी जो central theme है, जो main idea है, वो है, जो कितनी बुरी condition है, यहाँ पे गरीब बच्चों की और उनका जो बच्चपन है, वो खोचुका है, फिरोजाबाद is the center of which industry, option A, cotton industry, option B, furniture industry, option C, textile industry, option D, glass blowing industry, सही answer हो जाएगा, glass blowing industry का वो center है, इसी के साथ यह chapter यहाँ पे हमारा finish होता है, कोई भी अगर आपको चीज ना समझाई हो, तो आप मुछ से पूछ सकते हैं, आके Instagram पे, और comment करके जरूर बताएं, आपको वीडियो कैसी लगी, चैनल को subscribe करना ना बूले, बेल आइक उनका दबा दें, ताकि आने वाले वीडियो के notifications आपको मिलते रहें, वीडियो को जादा से जादा शेयर कर दीजिए, जैहिंज, जैभारत, धन्यवाद,